हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आओ आज हम बताने चल रहे हैं नींबू में कलम कैसे बांधा जाता है। नींबू तो सभी यूज़ करते हैं। हमारे यहाँ नींबू का पेड़ है, कागज़ी नींबू है और दो पेड़ है। इसमें हम कलम बाँध के तैयार कर लेते हैं और कलम से तैयार किया हुआ नींबू बहुत अच्छा फल देता है और बहुत जल्दी फल आने लगता है। तो नींबू का आइए दिखाते हैं कलम। कलम आप ये देख सकते हैं कि इसमें हम ये दो कलम बांधे हुए हैं, एक ये एक ये। जैसे बरगद में कलम बांधे थे, उसी तरह कलम इसमें भी बांधे हैं। ये पॉलीथीन के ऊपर ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये जड़ निकलना शुरू हो गया है। ये पंद्रह दिन हो गया है कलम बांधे। और कलम से तैयार किया हुआ नींबू बहुत अच्छा फल देता है और बहुत जल्दी फल देने लगता है। अब ये इसमें जड़ निकल आई है, इसको अब कटिंग करके लगा देंगे और ठंडी तक इसमें फल आ जाएगा और बहुत अच्छा फल देता है। आपको हम दिखाना चाहते हैं, पिछले साल बरसात में हम कलम बांधे थे, आपको दिखाना चाहते हैं, चलो हम दिखाते हैं। पिछली साल बरसात में कलम बांधे थे, ये इतना बड़ा पेड़ हो गया है। और इसमें बहुत सारे फल लगे हुए थे और इसका फल सब पक गया पक गया तो तोड़ लें। और काफ़ी पेड़ थे हमारे यहाँ फल लगे हुए थे, वो सब बिक गए। और अभी भी हैं कई पेड़, पर फल अभी नहीं लगा हुआ है। फल पक चुका था तो फल इसका जो है तोड़ लिए थे। ये कलम से तैयार किया हुआ पेड़ है, इतना बड़ा हुआ है। और ये आप देख सकते हैं, ये बिया से तैयार हुआ है। ये दो साल का पेड़ हो गया है, अभी इतने बड़ा पेड़ हुआ है। और बिया वाला पेड़ जल्दी नहीं तैयार होता है, पाँच साल छः साल बाद वो उसमें फल लगता है। और ये कलम वाला पेड़, इसमें आप जो है कलम लगा दीजिए, छः महीने बाद इसमें फल आना शुरू हो जाता है। हमारे यहाँ तो इतनी बड़ी पॉलीथीन में फल लग जाता है। आप लोग इसको गल, गमले में, बड़े गमले में लगाए तो बहुत अच्छा फल देगा और बढ़िया ताज़ा ताज़ा नींबू का फल पेड़ का पका हुआ आप लोग यूज़ कर सकते हैं।